5.12 डाउट, क्वेश्चन में केपी नहीं समझ आया, ठीक है कर लेते हैं, चलो कर ही लेते हैं, नहीं तो फिर कुछ बच्चों को और डाउट आएगा तो दिक्कत हो जाएगी ना। चलिए सर, अब यहाँ पे फूड्स लिमिटेड कंपनी है, इक्विटी शेयर दे रखा है और यहाँ पे दोनों वैल्यू है, देखो मार्केट वैल्यू भी, यानी दो बार करना पड़ेगा, मार्केट वैल्यू को मार्केट वैल्यू के हिसाब से, बुक वैल्यू को बुक वैल्यू के हिसाब से। प्रेफरेंस शेयर भी दे रखा है, डिबेंचर भी दे रखा है, दोनों वैल्यू, ठीक है। और रिजर्व एंड सरप्लस, अब देखो मार्केट वैल्यू में ना हाइफन डाल दिया, मिसिंग कर दिया, क्यों? क्योंकि वो ऑलरेडी ऐड हो चुका होगा उसके मार्केट प्राइस में, जैसे हमने लास्ट क्लास में देखा था। कहता है एक्सपेक्टेड डिविडेंड, यानी डी वन दे रहा है वन पॉइंट फोर, तो क्वेश्चन में डी वन दे रखा है one point four four zero, एक रुपए चालीस पैसे। Dividend per share expected to be grow with the rate eight percent, और सवाल में जी दे दिया कितने, आठ परसेंट, ठीक है। आगे कहता है where the debentures are to be redeemable after six year at par, छह साल बाद एट पार ही रिडीम होना है। अच्छा प्रेफरेंस शेयर है क्या, प्रेफरेंस शेयर रिडीम होगा पांच साल बाद एट पार, और डिबेंचर रिडीम होगा छह साल बाद एट पार, तो रिडीमेबल वाला पॉइंट आ जाएगा। द टैक्स रेट थर्टी परसेंट एप्लीकेबल है। You are required to compute the weighted average cost of capital existing capital structure using market value as weighted. कहता है कि मार्केट वैल्यू एज वेटेड, यानी आपको मार्केट वैल्यू का बोला गया है। अब इस सवाल में ना, इस क्वेश्चंस का जो डिमांड है ना, you required to compute weighted average cost of capital for existing capital structure using market value, मतलब जो आपको स्ट्रक्चर दे रखा है उसके हिसाब से ये करना है। लेकिन हमेशा याद रखना, कई बार ऐसा सवाल अगर एग्जाम में आ जाता है तो आपको दोनों करके दिखा देना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन में क्लियरिटी नहीं है कि भाई ये वाला करना है, क्योंकि ये भी डेटा तो गिवन है ना। हालांकि इस क्वेश्चन में जितनी जानकारी है उसके हिसाब से तो साफ पता चल रहा है कि बस हमें कौन से वाला करना है, मार्केट वाला करना है, दूसरा नहीं करना, ठीक है। अब हम फटाफट से क्या-क्या निकाल सकते हैं केपी। अब यहाँ पे एक आ, देखा जाए तो शेयर्स का मार्केट प्राइस गिवन है क्या आपको? नहीं गिवन, लेकिन हम मार्केट प्राइस निकाल सकते हैं क्योंकि ये मार्केट प्राइस से तो मल्टीप्लाई करके आया होगा, है ना। और नंबर ऑफ शेयर्स पता है आपके कितने, पच्चीस हजार। तो हम पी जीरो कैसे निकालेंगे सर? पी जीरो होगा हमारा market price divided by number of shares.
तो मार्केट प्राइस कितना है? साढ़े चार lakh divided by number of shares कितने हैं? पच्चीस हजार। बताइए कितने आ गए? तो अठारह रुपए मार्केट प्राइस हो गया हमारा। अब हमारा के ई निकालने का रास्ता आसान हो गया ना। अब फटाफट से हम इसका मार्केट प्राइस वाला कर लेते हैं। बुक प्राइस आपको करना है, खुद करना है, ठीक है, वो सेल्फ करिएगा आप। चलिए सबसे पहले इक्विटी शेयर कैपिटल लिख लें। हम मार्केट प्राइस वाला कंसीडर कर रहे हैं, दैट इज फोर फिफ्टी। अगला क्या है हमारा? प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, तो thirteen percent preference share capital कितने हैं हमारे? पैंतालीस हजार। इसके बाद देखा जाए हमारा रिजर्व एंड सरप्लस तो आना नहीं है। डिबेंचर एक लाख पैंतालीस हजार, कितने परसेंट डिबेंचर? Twelve percent debenture. पहले यहां तक देख लीजिए, कोई दिक्कत है क्या? यहां तक क्लियर? अब हमें क्या करना है, अगेन ये तीनों का रेट चाहिए होगा हमें, तीनों का रेट चाहिए। सबसे पहले के ई निकाल लें। Sir K is equal to D one divided by P zero into plus में जी इंटू हंड्रेड है ही है। तो डी वन कितना है? One point four divided by P zero हमने फाइंड किया है एटीन प्लस में जी, जी दे रखा था आठ परसेंट जीरो पॉइंट, बता दीजिए, बता दीजिए फटाफट कितने? Fifteen point seven, fifteen point seven. अब देखिए इनटू में ना हंड्रेड है, मैं लिखता नहीं क्वेश्चन में, स्पेस भी नहीं है, आप समझिएगा कि हंड्रेड है तो मैंने इसलिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दिया। अब सर अगला फॉर्मूला बनता है, क्योंकि रिडीमेबल है तो केपी का क्या फॉर्मूला बनेगा?
Dividend plus RV value minus NP value divided by N whole के डिवाइडेड बाय आरवी प्लस में एनपी इसके डिवाइडेड बाय टू और इनटू में हंड्रेड तो है ही है। अब एक एक करके सारी चीजें पुट कर देते हैं बस। आप ध्यान दीजिए डी क्या है इसके अंदर, डिविडेंड आपको दे रखा है तेरह परसेंट, सौ रुपए का एक मान लो, दैट इज आपका तेरह रुपए, ठीक है। अब प्लस क्या हो रहा है हमारा आरवी, आरवी रिडीमेबल वैल्यू, तो बोला एट पार पे रिडीम करेंगे तो सौ का ही रिडीम होगा, माइनस एनपी। अब मार्केट प्राइस में रेट क्या चल रहा है सर, मार्केट प्राइस में रेट चल रहा है पैंतालीस हजार रुपए का, और जबकि कितने पांच सौ है, तो हम इसका भी मार्केट प्राइस निकालेंगे। किसका सर, प्रेफरेंस शेयर का। क्या आएगा प्रेफरेंस शेयर का मार्केट प्राइस, तो market price divided by number of shares, तो ये आ जाएगा पैंतालीस डिवाइडेड बाय पांच सौ, तो नाइन्टी आ गया, पांच सौ है। तो सर ये कितने आ गए, तो माइनस नाइन्टी डिवाइडेड बाय कितने साल का टाइम था, पांच, और ये क्या आ जाएगा हमारा एक सौ नब्बे या हंड्रेड प्लस में नाइन्टी कर दो। चलिए आप फटाफट इसका रेट बता दीजिए क्या है, कहाँ रखे हैं इसको, इधर लिख लेते हैं। सभी बच्चे इसका रेट सॉल्व करके बताइए, बस डिवाइड मल्टीप्लाई करना है। ये दस आ जाएगा, पांच दो तेरह और दो पंद्रह, एक सौ नब्बे, एक सौ पैंतालीस, आप कर दो पंद्रह डिवाइडेड बाई एक सौ पैंतालीस, फोर पॉइंट, इतना कम नहीं होगा, बहुत कम कर दिया आपने तो। ये फिफ्टीन पॉइंट सेवन एट बता रहे हैं बच्चे, फिफ्टीन पॉइंट पंद्रह डिवाइडेड बाय नहीं पिचानवे, बिल्कुल सही जवाब दिया है। फिफ्टीन पॉइंट, यहाँ पे लिख लें, के ई के जगह के ई भी लिख लेता हूँ, और ये है फिफ्टीन।
दोनों का सेम ही आ गया, देख लो। सेवन तक ही छोड़ देते हैं, ठीक है। अब आ, निकाल लेते हैं क्या, सेपरेट कर देते हैं इसको। अब निकाल लेते हैं केडी। केडी क्या कहता है, रिडीमेबल है तो अगेन क्या फॉर्मूला होगा, interest one minus T plus RV minus NP divided by two RV plus NP divided by two, यहाँ टू नहीं होगा एन होगा ये। तो सर इंटरेस्ट कितना है, रेट बारह परसेंट दे रखा है तो बारह रुपए, वन माइनस में टी, सर टी क्या होगा, क्वेश्चन में गिवन था, कहाँ गिवन था, तीस percent, zero point three plus redeemable par है सौ रुपए, लेकिन अब मार्केट प्राइस आप देखोगे तो मार्केट प्राइस क्या है, कोई है तो मार्केट प्राइस क्या है, सौ रुपए का पंद्रह सौ डिबेंचर है और मार्केट प्राइस एक लाख पैंतालीस हजार। कितने डिबेंचर है, एक लाख पैंतालीस, तो इसका भी मार्केट प्राइस निकाला जा सकता है। कैसे निकालोगे मार्केट प्राइस, कोई है क्या देखना, क्या आएगा बताओ, नाइन्टी। आपने क्या निकाला, ये पूरा सॉल्व कर दिया क्या? अच्छा ये नाइन्टी ये बताया ना आपने, ये तो बता दो, यही तो है, छह साल है। अब रिडीमेबल आरवी, रिडीमेबल आरवी मतलब सिक्स को छोड़ देते हैं ना। अब इसका बता दो बच्चों ने, इसका रेट बता दो क्या आ रहा है, बस रेट फिल करना है। सेवन जीरो छः सौ पचास, सेवन जीरो सिक्स फाइव क्या आ रहा है? बच्चे बता रहे हैं केडी आठ सौ छः point three five, nine point one zero, zero point nine one three, इतना तो नहीं आएगा, तेरह जीरो पचास, अब तो हो जाएगा ये।
इसका टोटल, हाँ जी पांच मिनट अभी आप। इसका seven zero six five zero, seven zero six five nine zero sir यहाँ पे निकाल लेते हैं W A C C, W A C C nine zero seven six five छः चालीस, ये आ गया fourteen point one eight two. Check कर लीजिए बुक में क्या कर रखा है, देखिए कितना आ रहा है। हाँ तो वो तो फर्क टू फाइव, एक बार टोटल और डिवाइड करके देखिए, टू फाइव बहुत ज्यादा फर्क हो जाता है। हाँ किसका जीरो पॉइंट जीरो, अब वो नाइन वन नाइन टू फर्क आ गया होगा। चेक कर लीजिए फटाफट से। बच्चे कह रहे हैं केडी सर गलत निकाला है, क्या आ रहा है केडी बताना एक बार, मैं परसेंटेज में बताऊं मुझे। नाइन पॉइंट वन जीरो बस, तो नाइन पॉइंट वन ही आ गया वो तो पॉइंट नाइन वन। देखिए आप देखिए, अब हमारा आंसर है फोर पॉइंट वन एट टू। अब मैं जस्टिफाई कर देता हूं कहाँ गलत आ रहा है। देखो पहली बात, इसको उन्होंने राउंड फिगर करके एट ले लिया, बुक वालों ने राउंड फिगर करके एट ले लिया, और दूसरे को राउंड फिगर करके क्या ले लिया उन्होंने, उसको तो वन ही रखा है। तो पॉइंट का जो भी फर्क आ रहा है ना, हमारा आंसर हंड्रेड परसेंट ठीक है। अगर मैं इसको एट कर दूं तो चेंजेस आ जाएगा इसमें भी, और पॉइंट के बाद फ्रैक्शन का फर्क आ रहा होगा आपका सतहत्तर अस्सी।
देखिए ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई घबराने वाली बात नहीं है, ठीक है। अब कुछ बच्चे ना बुक का आंसर देखेंगे तो बोलेंगे सर ये वाली चीज समझ में नहीं आ रही। मैं एक बार क्लियर कर देता हूँ। सर बुक के अंदर ना उन्होंने रिटेन अर्निंग लिखा हुआ है, मैं दोनों चीजें बता देता हूँ ताकि आप बाद में पढ़ो ना तो कंफ्यूजन ना हो। और इक्विटी शेयर भी लिखा हुआ है। तो सर मैंने कहा था कि रिटेन अर्निंग आप लिख सकते हो, आपको प्रोपोर्शनेट में बांटना पड़ेगा। तो सवाल में देखो आपका इक्विटी कितना है और रिजर्व एंड सरप्लस कितना है, तो आपको ना टोटल देखा जाए तो इसका रेशियो निकाल लेना है। इसका रेशियो क्या बन रहा है, 25 और 15, और काट दें तो 3 और 5। तो इस 4.50 को जब आप थ्री इज टू फाइव के रेशियो में बांटोगे तो बुक के अंदर जो वैल्यू दे रखी है वो आ जाएगी। वैसे मैं तो अवॉइड ही करने को कहूँगा, लेकिन कुछ बच्चों को लगता है कि सर बुक वाला भी बता ही देते तो बढ़िया था। डिवाइडेड बाय एट इंटू थ्री, और तो आप उसको जब मल्टीप्लाई करेंगे ना रेशियो में तब आ जाएगा, नहीं तो मैं सबसे लास्ट में आपको ये करा दूँगा एक बार, ठीक है। Retain earning reserve and surplus लिया हुआ है तो कुछ बच्चों को हो सकता है दिक्कत कि कैसे आए। आपका मैं सिंपल बता देता हूँ, चार पचास को इस रेशियो में बांट दीजिए। सर ये रेशियो कैसे आया, इसका रेशियो निकाल लेते हैं हम, कॉस्ट प्राइस वाले का रेशियो निकाल लेते हैं ताकि हम सेपरेट कर पाए। रेशियो क्या बन रहा है हमारा, इसका और इसका रेशियो देखो तो थ्री इज टू फाइव, तो थ्री इज टू फाइव में चार पचास को डिवाइडेड बाय एट करोगे इंटू फाइव तो आपका आ जाएगा दो इक्यासी दो सौ पचास इक्विटी में डाल देंगे, और थ्री आ जाएगा एक अड़सठ सात सौ पचास उसमें डाल देंगे। अल्टीमेटली ओवरऑल स्टोरी वही रहने वाली है, इसलिए कोई चेंजेस नहीं आएगा उसकी। आप ये बिल्कुल भी ना सोचे कि जो हमारा पॉइंट टू का फर्क जो आ रहा है आ, कहीं इसकी वजह से नहीं आ रहा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप वैसे भी करके देखेंगे आंसर यही रहेगा, थोड़ा बहुत फर्क चलता है राउंड फिगर के वजह से। हंड्रेड परसेंट ठीक है आंसर, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ठीक है। बच्चे कह रहे हैं ऑफलाइन वालों को बताना चाहिए था, यहाँ पे आंसर ना सिक्स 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 की वजह से फर्क आ रहा है। चलो कोई नहीं, ठीक है।